वे बोले, मूर्ख के साथ चलने से अकेले चलना बहतर है। आप चाहें, तो आज शाम ही होश पूरवक विकास कर सकते हैं। इंसान के विकास की कोई सीमा नहीं है। ये चीज हर इंसान को करनी चाहिए। फिर लोगों का मेल जोल बेहत फाइदे मंद होगा। जब गौतम बुद्ध से पूछा गया। अकेले चलना बहतर है या साथ में। वे बोले, मूर्ख के साथ चलने से अकेले चलना बहतर है। ये उन्होंने बोला मैंने नहीं। उन्हें यकीन था कि एक मूर्ख ही आपके साथ चलेगा। तो वे बोले, मूर्ख के साथ चलने से अच्छा है अकेले चलना। इस देश में ऐसा कहा जाता है, अगर आप एक छोटी और जल्द यात्रा करना चाहते हैं, तो अकेले चलें। और जब आप लंबी यात्रा चाहते हैं, तो लोगों के साथ चलें। पर महत्वपून ये है कि आपके साथ कौन है। साथ रहना हमेशा अच्छा नहीं होता। कई बार साथ रहना परिशानी बन सकता है। तो सबसे पहले और ज़रूरी बात, जब तक आप जुड़वा नहों, हों तब भी हम इस दुनिया में अकेले आते हैं और अकेले जाते हैं। अगर कोई अकेले अच्छे से रहना नहीं जानता या जानती, तो साथ रहना परिशानी हो सकता है। हमें मनुष्य कहा जाता है। मनुष्य के अलावा, हर दूसरा प्राणी अपने काम की वज़े से वैसा प्राणी कहलाता है। पर मनुष्य बस हो सकते हैं। ये इनसान का अनुठा गुण हैं कि हम बस हो सकते हैं। मतलब ये कि हमें आदतों से मजबूर चीजे नहीं करनी पड़ती। हमारे काम सचेत और समझदार हैं। पर आम तौर पर जब लोगे कठे होते हैं, आम तौर पर वे आदतों से मजबूर होकर चीजें करते हैं। ये एक संग हो सकता है जहां उदेश्य होता है, या एक गैंग हो सकता है जहां मकसद होता है, या भीड जो आदतों के हिसाब से चलती है। तो मूल रूप से मनुष्य होना यानी हम खुद में इतने विक्सित हो गए हैं कि अगर हम चाहें, तो बस यूँ ही बैठ सकते हैं, बस हो सकते हैं। हम सोच सकते हैं कि क्या करना चाहिए और क्या नहीं। ये बिलकुल व्यक्तिकत है, जब लोग जुड़ते हैं, तो हम शब्द का प्रयोग होता है, पर फिर भी ये व्यक्तियों को जुड़ना पड़ता है। एक व्यक्ति यानि अब आपके और टुक्ड़े नहीं हो सकते, यानि आप बस एक हैं। लोग खुद को अपने ही अंदर बाटने के कई तरीके खोजते हैं। भारत की 10,000 साल की संस्कृती ने खुद को अपने ही अंदर बाटने के कई शब्द खोजे हैं। लोगों के लिए आत्मा, पर्मात्मा, एहंकार इन चीजों की बाते करना बहुत आम है पर हर संस्कृती में ऐसे अलग तरीके होते हैं जब चीज़ें अच्छे से नहीं चलती है अगर चीज़ें अच्छी होंगी और आप लोगों से पूछेंगे तो वो कहेंगे हाँ, मैंने किया जब चीज़ें गलत होती हैं, जब गल्तियां होती हैं तो लोग किसी पर दोश डालते हैं, कोई नहीं मिलता, तो वो तो है ही जब वे अद्भुत चीजें करते हैं तो उन्हें गर्व जरूर होता है कि वे कितने अद्भुत हैं पर बुरी चीजें करके कहते हैं ये मेरा एहंकार था दोश हमेशा एहंकार पर डाला जाता है तो व्यक्ति यानि अद्भुत काम भी मेरे हैं और बुरे काम भी क्या आप लोग 2400 घंटे अद्भुत होते हैं क्या आप हमेशा अद्भुत होते हैं नहीं नहीं कभी अद्भुत कभी बुरे कभी सुन्दर तो कभी बदसूरत ठीक है अगर हम ये समझें कि मैं खुद ही बिल्कुल अद्भुत और मैं खुद ही एक पल में बिल्कुल बुरा भी हो सकता हूँ तो कड़वाहट के पलों की संख्या धीरे-धीरे कम होती जाएगी जो अद्भुत है वो मैं हूँ, जो बुरा है भारत में ऐसे कई शब्द हैं, ये मेरा कर्म है, मैं क्या करूँ नहीं, आप इसे ठीक करें एक व्यक्ति होना बहुत जरूरी है, एक व्यक्ति यानि आप खुद को और नहीं बांट सकते अद्भुत काम भी मेरे हैं और बुरे काम भी सफलता भी मेरी है और असफलता भी आपको ये समझना होगा मैं आपसे एक सरल सवाल पूछ रहा हूँ इसमें कितने लोग हैं? हलो? आपके अंदर कितने लोग हैं? एक, दो? सिर्फ एक अगर आप एक हैं, तो आप एक सामान ये इनसान हैं एक से ज्यादा या तो स्कीजोफरीनिक या किसी औरनिक अबजा कर रखा है आपको एक मनोचिकित सक या एक ओजहा की जरूरत है पर आप देखेंगे कि जब कोई घलती होगी तो आप एक से ज्यादा हो जाएंगे अचानक तो एक व्यक्ति बनना यानि आपने सभी टुकडे मिटा कर कहा बस मैं हूँ ये जो मैं हूँ इसके कई आयाम है अगर इसे एक इकाई न मान कर हिस्सों में बाटा जाए तो रूपांतरन नहीं होगा अगर बदलाव नहीं होता है और वैसे लोग जुडेंगे तो समाधान से ज्यादा गड़बड होगी सभी जीव एक साथ रहते हैं हर तरह के जंगली, जानवर अकसर एक साथ घूमते हैं बंदर भी, जो हम से सिर्फ एक कदम पीछे हैं वे भी जुंड में रहते हैं सिर्फ मनुष्य ही अकेले बैठ कर खुद को बदल सकता है क्योंकि ये मानव होने का विशेश आधिकार है कि हम बस हो सकते हैं तभी आप मनुष्य कहलाते हैं आप सहज हो सकते हैं आप आदतों से मजबूर नहीं है अगर आप चाहें तो आज ही आप होश पूरवक विक्सित हो सकते हैं आप चाहें तो इसमें लाखों वर्ष नहीं लगेंगे क्योंकि हमारा विकास अब शारिरेक नहीं बलकि सचेतन है हर दूसरे प्राणी के लिए ये तै है प्रकृती ने दो रेखाएं खीची है उन्हीं में बाकी प्राणी जीते और मरते हैं पर इंसान के रूप में पैदा होने पर बस नीचे की रेखा खीची है उपर की रेखा नहीं है इंसान क्या बन सकता है इसकी कोई सीमा नहीं है तो लोगों से जुड़ने से पहले ये अच्छा होगा कि हर दिन सुबा या जीवन का कुछ समय अगर आप खुद के साथ थोड़ा समय बिता कर देखें कि ये किस तरह से कल से थोड़ा बहतर हो सकता है ये जीवन, ये कल की तुलना में थोड़ा बहतर कैसे हो सकता है क्योंकि ज्यादा तर लोग जरूरते पूरी करने के लिए जुड़ते हैं वे इसी लिए एक दूसरे से जुड़ते हैं कुछ लोग किसी उदेश्य की वज़य से जुड़ते हैं कुछ लोग साथ में खाने, पीने और रहने के लिए जुड़ते हैं, क्योंकि वे अकेले नहीं रहे पाते ये चीज हर इंसान को करनी चाहिए कुछ समय के लिए आप ये कीजिए, बस 24 घंटे हर चीज से ब्रेक लीजिए, आज नहीं आप लोगों के बीच है कभी ब्रेक लें, बस 24 घंटे न तो कुछ पढ़िये, न टीवी, न फोन का उप्योग बस अपने कमरे में बैठिये, सतर्क रहिए, सोईए मत तब आप अपने मन की प्रकृति देख कर खुद कहेंगे कि ये पागल आदमी है क्यूंकि अधिकांश लोगों का मन तभी तक कहीं टिकता है जब वे काम करते हैं, वरना वे सहज नहीं हो पाते मांसिक हलचल की मजबूरी है ऐसी हालत में जीवन सहज नहीं हो सकता यानि हम आपको मनुश्य नहीं कह सकते सहजता जरूरी है तभी मेल जोल का फाइदा होगा अगर आप अकेले रहना जानते हैं तो दूसरों से जुड़ना बेहत फाइदे मंद और बहुत मूल्यवान होगा क्योंकि तब आप जागरुकता के साथ जुड़ेंगे क्योंकि तूसरों से जुड़ेंगे क्योंकि तूसरों से जुड़ेंगे क्योंकि तूसरों से जुड़ेंगे